I'm sad, ये करना पड़ेगा। What's up guys, thanks for watching another episode. This is PIYUSH. तो आज की इस वीडियो में हम कंपेयर करने वाले हैं दो फोन को। जैसे कि आपको पता होगा सैमसंग की तरफ से M twenty और m ten launch हो चुका था। यहाँ पर हम कंपेयर करेंगे M twenty और Redmi की तरफ से Note seven को, और मैं क्लियर बताऊंगा कि कौन सा जो फोन है वो आपके लिए बेटर रहेगा। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं आज की वीडियो को। तो सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पर डिजाइन को लेकर। तो यहाँ पर डिजाइन काफी अच्छा दिया गया है सैमसंग का, लेकिन ये अभी भी बीट नहीं कर पाता Redmi Note seven को। और बात करें इसके बैक बिल्ड की, तो यहाँ पर प्लास्टिक की बैक दी गई है। और पर्सनली मैं अपनी ओपिनियन देना चाहता हूँ, सैमसंग का मैं बहुत बड़ा फैन हूँ, ऐसा मतलब फैन तो ऐसा मत कहना हेट कर रहा है।
Okay.
Samsung इस रेंज में अभी तक कुछ इनोवेटिव नहीं कर रहा था, लेकिन इस बार इसने इनोवेटिव करा। और यहाँ पर देख सकते हैं बैक काफ़ी अच्छी दी गई है, लेकिन ये बैक अभी भी प्लास्टिक की है। और रेयर माउंट पर आपको देखने के लिए मिलता है फिंगरप्रिंट सेंसर और वर्टिकल शेप में दिए गए हैं camera setup, dual rear camera setup. और वहीं पर बात करें Redmi seven Pro की, तो वहाँ पर आपको बैक पर देखने के लिए मिलती है two point five D glass. Rear mount पर भी आपको देखने के लिए मिलता है फिंगरप्रिंट सेंसर और डुअल रेयर कैमरा सेटअप दिया गया है बैक पर वर्टिकल शेप में। तो यहाँ पर मैं एक बात बताना चाहता हूँ, जो सैमसंग का फ़ोन है उसकी बैक पर आपको कोई ओबियोफोबिक कोटिंग नहीं मिलती, और यहाँ पर Redmi Note seven में आपको ओबियोफोबिक कोटिंग दी गई है। तो ऐसे मतलब उंगलियों के निशान लगने वाले हैं Samsung M twenty के ऊपर। तो ये तो हो गई बैक की बात। अब बात करते हैं फ्रंट की। तो यहाँ पर आपको दोनों ही फ़ोन के अंदर इन्फिनिटी डिस्प्ले दी गई है, जिसे हम ड्यू ड्रॉप नॉच भी कह सकते हैं, दी गई है। सिक्स पॉइंट थ्री इंच की डिस्प्ले है, फुल एच डी प्लस, और साथ ही साथ पी पी आई भी आपको फोर जीरो नाइन का देखने के लिए मिलता है दोनों ही फ़ोनों के अंदर। और अब बात करें यहाँ पर Samsung M twenty में दी गई आपको टी एफ टी डिस्प्ले और Note seven में आपको मिलती है I P S display. तो टी एफ टी डिस्प्ले इतनी अच्छी नहीं होती, लेकिन इसे बताया जा रहा है, इसके मैंने कुछ रिव्यूज़ पढ़े थे तो वहाँ पर बताया गया है कि दोनों देखने में बिल्कुल सेम ही लगती हैं। तो यहाँ पर डिस्प्ले को लेकर कोई डाउट नहीं है, तो डिस्प्ले के हिसाब से थम्स अप। अब प्रोटेक्शन की बात कर लेते हैं फ्रंट पर। तो Note seven में जैसे कि मैं पता है कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास फाइव दिया गया है, मतलब लोग इस पर चढ़ रहे हैं और जब भी नहीं टूट रहा है ऐसा बताया गया। लेकिन यार मेरा तो टूट गया था यार, मोह माया। और Samsung M twenty में फ्रंट पर आपको देखने के लिए मिलती है प्रोटेक्शन ड्रैगन ट्रेल की। ये ग्लास अच्छा है, सॉलिड है, लेकिन कंपेयर करूँ इसे गोरिल्ला ग्लास फाइव से तो इतना भी सॉलिड नहीं है। गोरिल्ला ग्लास फाइव ज़्यादा अच्छा रहेगा इससे। तो M twenty के अंदर आपको दी गई है five thousand M H की battery, type C charging port with U S B two point zero, और यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलती है maximum file transaction speed four eighty M B P S की। और यहाँ पर आपको फिफ्टीन what का चार्जर भी देखने के लिए मिलेगा बॉक्स के अंदर। अब बात करें यहाँ पर हम Note seven के अंदर दी गई है four thousand M H की बैटरी, और साथ ही साथ इस फोन के अंदर भी आपको मिलता है type C charging port with U S B two point zero, और यहाँ पर आपको क्विक चार्जिंग फोर का सपोर्ट दिया गया है इस फोन के अंदर। तो यहाँ पर मैं एक बात बताना चाहूँगा, मैं Xiaomi को यूज़ कर चुका हूँ और मैं पर्सनली सैमसंग के फ़ोन भी यूज़ कर चुका हूँ। तो सैमसंग का बैटरी बैकअप इतना अच्छा नहीं होता, लेकिन इस फ़ोन के अंदर हमें जो प्रोसेसर दिया है उसकी वजह से आपको शायद इसके अंदर बैटरी बैकअप अच्छा देखने के लिए मिले, और वैसे भी फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी है। तो यहाँ पर मैं एक बात शेयर करना चाहता हूँ, अगर आपको ज़्यादा बैटरी चाहिए तो आप सैमसंग को ले लें, क्योंकि इसके अंदर जो प्रोसेसर है वो भी खासतौर से बैटरी के लिए ही डाला गया है। तो अब बात करते हैं ड्यू ड्रॉप नॉच के अंदर कितने मेगापिक्सल का कैमरा सेंसर दिया गया है दोनों फोन के अंदर। तो Redmi Note seven के अंदर आपको देखने के लिए मिलता है थर्टीन मेगापिक्सल का कैमरा, और यहाँ पर Samsung M twenty के अंदर देखने के लिए मिलता है आपको एट मेगापिक्सल का camera with focus aperture F two point two. तो यहाँ पर मैं बस एक बात बताना चाहता हूँ, Redmi की I S P इतनी अच्छी नहीं होती और सैमसंग यहाँ पर मुझे लगता है विनर होने वाला है फ्रंट कैमरे को लेकर। अब बैक कैमरास की बात करें तो यहाँ पर आपको Redmi Note seven के अंदर दिया गया है forty eight megapixel plus five megapixel का कैमरा सेंसर। अड़तालीस मेगापिक्सल का जो कैमरा है उसका जो फोकस अपर्चर है वो है एफ वन पॉइंट सेवन का, और फाइव मेगापिक्सल का कैमरा सेंसर जो है वो एक डेप्थ सेंसिंग कैमरा है, जैसे मैं बता चुका हूँ पहले भी काफ़ी वीडियो उसके अंदर। तो यहाँ पर आपको डेप्थ सेंसिंग कैमरा देगा फाइव मेगापिक्सल का, जिसका फोकस अपर्चर आपको देखने के लिए मिल जाता है एफ टू पॉइंट फोर का। तो यार वो कैमरा ज़्यादा अच्छा है। अब सैमसंग के बैक कैमरे की स्पेसिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पर आपको thirteen plus five megapixel का कैमरा सेंसर दिया गया है, और थर्टीन मेगापिक्सल का जो कैमरा सेंसर है उसका फोकस अपर्चर है एफ वन पॉइंट नाइन का, और फाइव मेगापिक्सल का जो कैमरा है एक वाइड एंगल कैमरा है वन ट्वेंटी डिग्री, और इसका फोकस अपर्चर है एफ टू पॉइंट जीरो का। तो अगर आप वाइड एंगल की तरफ जाना चाहते हैं तो आप सैमसंग को बाय कर सकते हैं। लेकिन मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ, सैमसंग के इस वाले फोन के अंदर आपको ई I S का सपोर्ट नहीं दिया गया, और वहीं पर Redmi Note seven के अंदर आपको ई I S का सपोर्ट देखने के लिए मिलता है। तो यहाँ पर Note seven winner है। और Redmi Note seven का कैमरा इस वजह से ज़्यादा अच्छा है क्योंकि उसके अंदर पिक्सल साइज में बड़ा मिलता है और लो लाइटिंग कंडीशन में आप काफ़ी अच्छी फोटो ले सकते हैं। तो Redmi Note seven। तो अब बात करते हैं सिम स्लॉट की। Redmi Note seven के अंदर आपको दिया गया है हाइब्रिड सिम स्लॉट, जिसमें कि या तो आप दो सिम को एक साथ यूज़ कर सकते हैं या एक सिम और एक मेमोरी कार्ड। और वहीं पर आपको Samsung M twenty के अंदर दिया गया है डुअल सिम स्लॉट, जिसके अंदर आप दो फोर जी सिम के साथ साथ एक माइक्रो एस डी कार्ड को भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखो सैमसंग थोड़ा बाजी मार चुका है। अब बात करते हैं यहाँ पर सॉक की। तो मैं एक बात बताना चाहता हूँ, मैंने पहले भी बताया था सैमसंग के अंदर जो आपको देखने के लिए मिलेगा एम ट्वेंटी के अंदर सॉक वो ये होगा, तो वही आपको देखने के लिए मिला। तो इस फोन के अंदर आपको सॉक जो दिया गया है वो है Exynos seven nine zero four. तो जैसे कि मैं बता चुका हूँ ये एक ऑक्टा कोर प्रोसेसर है। इसके अंदर जो दो कोर्स हैं कॉर्टेक्स ए सेवेंटी थ्री की, वो क्लॉक करी गई है वन पॉइंट एट गीगाहर्ट्ज़ और ये परफॉर्मेंस के लिए है। और साथ ही साथ बात करें छह कोर्स की तो वो क्लॉक करी गई है वन पॉइंट सिक्स गीगाहर्ट्ज़ पर, जो कि बैटरी एफिशिएंसी के लिए है। तो यहाँ पर आपको अच्छा बैटरी बैकअप देखने के लिए मिलेगा। लेकिन अगर मैं परफॉर्मेंस की बात करूं तो आपको Redmi Note seven के जैसी परफॉर्मेंस नहीं देखने के लिए मिलेगी इस फोन के अंदर। अब बात करें Redmi Note seven के अंदर कौन सा प्रोसेसर दिया गया है, तो उसके अंदर Snapdragon six sixty दिया गया है, जो एक ऑक्टा कोर प्रोसेसर है। और साथ ही साथ उसके अंदर चार कोर्स हैं बैटरी एफिशिएंसी के लिए और चार कोर्स हैं वर्क के लिए, जो कि क्रायोबेस टू सिक्सटी हैं। और उसकी जो क्लॉक स्पीड है वो भी ज़्यादा देखने के लिए मिलती है, अंडर क्लॉक नहीं, क्लॉक है टू पॉइंट टू गीगाहर्ट्ज़ पर। और यहाँ पर अगर मैं इन दोनों फोन को आप कंपेयर करूँ, सीधा सीधा एम ट्वेंटी क्लॉक करा गया वन पॉइंट एट गीगाहर्ट्ज़ पर और वहाँ पर Note seven clock करा गया टू पॉइंट टू गीगाहर्ट्ज़ पर। अमेजिंग। तो अगर आप गेमिंग वगैरह के लिए फ़ोन लेना चाहते हैं, गेमिंग के लिए फ़ोन लेना चाहते हैं, कैमरे के लिए फ़ोन लेना चाहते हैं, तो आप Redmi Note seven को बाय करें, थोड़े दिन का और वेट कर लें। और अगर आप Samsung as a fan boy हैं तो सैमसंग को ले सकते हैं। वैसे सैमसंग ने काफ़ी अच्छा फ़ोन निकाला है इस बार, मैं ये नहीं करा बेकार फ़ोन निकाला है, लेकिन अच्छा फ़ोन निकाला है। लेकिन इसके कॉम्पिटिटर हैं काफ़ी सारे मार्केट के अंदर। I hope you got my point. तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक कर देना, कमेंट करके बताएं best part of this video. साथ ही साथ आप मुझे Facebook और इंस्टाग्राम पर जरूर फॉलो कर लें। और हाँ, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन बेल को तो प्रेस कर ही लेना। तो मिलते हैं जल्दी कूल और एक्साइटिंग वीडियो। तो जब तक के लिए जो मन में आएगा guys, do what your heart feels, stay tuned with H F V Unbox guys,
ऐसे करके आर पे पहुंचा, आर से रैप बड़ा, फिर झूठे प्यार से गैप बड़ा, फिर इक्कीस साल की उम्र में दी मैंने रिस्पेक्ट बड़ा, फिर सीखा दिन दुनिया के अच्छे बुरे को मैंने हल्के में, और कल के हैं वो बंदे कल के उनके भी नल के हैं ईमान के इज्जत के बर्तन दोनों ही खाली हैं, जाली है सर पर टोपी गांधी की पूरे मवाली है, ताली है भाषण में कहते हैं महिलाओं को सम्मान।